Hello and welcome to NDTV sports. मैं हूं आपके साथ Abhishek Bharadwaj. भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में World Test Championship का फाइनल मुकाबला खेला जा रहा है। पहले दिन ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों का दबदबा रहा क्योंकि भारतीय गेंदबाजों को उन्होंने जमकर खबर ली, लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब मोहम्मद सिराज, शार्दुल ठाकुर और उमेश यादव की गेंदबाजी के सामने ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज फीके साबित हो रहे थे और बहत्तर रनों के भीतर जो है तीन विकेट जो है भारतीय गेंदबाजों ने निकाल लिया था। लेकिन उसके बाद स्टीव स्मिथ और ट्रेविस हेड की बल्लेबाजी ने समा बांध दिया, ऑस्ट्रेलिया को मजबूत स्थिति में पहुंचाया। और उस दिन पहले दिन के खेल की बात करें तो ट्रेविस हेड ने अपना शतकीय पारी भी जो है वो अपनी पूरी की थी। लेकिन दूसरे दिन स्टीव स्मिथ जो कि उनके साझेदार के तौर पे बहुत ही शानदार बल्लेबाजी की पहले दिन, दूसरे दिन के खेल की शुरुआत होते उन्होंने अपना शतक पूरा किया। स्टीव स्मिथ के टेस्ट करियर का इकतीसवां शतक था और भारत के खिलाफ अगर बात करें तो उन्होंने शानदार बल्लेबाजी करते हुए विराट कोहली और सुनील Gavaskar को जो है उनके रिकॉर्ड्स को जो है वो पीछे छोड़ दिया है। अब भारत के खिलाफ अगर बात की जाए, भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेले गए टेस्ट मुकाबले की बात की जाए तो उसमें सबसे ज़्यादा शतक लगाने के मामले में जो है वो दूसरे पायदान पे पहुंच गए, यानी उनसे ऊपर पायदान पे सिर्फ सचिन तेंदुलकर हैं जिन्होंने भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेले गए टेस्ट मुकाबले में सबसे ज़्यादा शतक की पारी खेली है। लेकिन स्टीव स्मिथ की बात करें तो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के तरफ से खेलते हुए ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट की बात करें तो ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट के बल्लेबाज के तौर पे उन्होंने सबसे ज़्यादा शतक टेस्ट टेस्ट शतक लगाने के मामले में, सिर्फ भारत के लिए नहीं है, ओवरऑल टेस्ट शतकों की बात करें तो उस मामले में स्टीव स्मिथ तीसरे पायदान पे हैं। उनसे पहले पायदान पे जो है वो रिकी पॉन्टिंग है जिन्होंने इकतालीस टेस्ट मुकाबलों में शतक लगाए, इकतालीस शतक उनके नाम है। और उसके बाद स्टीव वॉ हैं जिन्होंने बत्तीस टेस्ट शतक लगाए हैं अपने टेस्ट क्रिकेट के करियर में। और तीसरे नंबर पे जो है स्टीव स्मिथ है जिन्होंने अब तक अपना इकतीसवां शतक जो है टेस्ट क्रिकेट के करियर में लगा चुके हैं। आपकी अपडेट कैसे लेगा और साथ ही साथ भारतीय टीम और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे इस World Test Championship मुकाबले को लेकर आपको क्या लगता है कि क्या भारतीय टीम वापस से इस मुकाबले पकड़ मजबूत बना पाएगी? आप कमेंट करके बताइएगा। और साथ ही साथ जीत की प्रतिशत की बात करें तो आपको क्या लगता है कौन सी टीम इस टेस्ट चैंपियनशिप को टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल को जीतने वाली है? आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और बाकी इस फाइनल टेस्ट चैंपियनशिप मुकाबले से सभी अपडेट्स हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। इसके लिए आप NDTV sports को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।